कदाचित कोई आ रहा है अवश्य ही कोई मेरे स्वामी का संदेश लाया होगा ये तो अनला है माराज विबिशन की पुत्री देवी सीता पिताश्री महाराज का राज्य अभिशेक हो गया है वो प्रभु श्री राम से आशिरवाद लेने गये है और स्वामी श्री राम ने भी तो कोई संदेश बिजवाया होगा न प्रभु श्री राम ने तो कोई संदेश नहीं बिजवाया प्रभू विरह के ख़ण बहुत पीडा दायक होते हैं मैंने देखी है माता सीता की दशा प्रभू और प्रतिक्षा मत कराईए उन्हें अब तो माता सीता से आपका मिलन हो ही जाना चाहिए हनुमान तुम ही सीता को ढूमने लंका आये थे अब तुम ही मेरा संदेश देवी सीता तक पहुंचाओ हाँ प्रभू, हाँ अवश्य प्रभू ना जाने प्रभू श्री राम का संदेश कब आएगा आएगा नहीं, आ गया मेरे प्रभू श्री राम का संदेश ये तीवरवायू के जोके संकेत है पवन पुत्र के आने का मेरे पुत्र प्रिया हनुमान के आने का प्रणाम माता पुत्र, ने आये मेरे स्वामी का संदेश क्या कहा उन्होंने अवश्य ही वो स्वयम आ रहे होंगे मुझे लेने अरे हाँ, उस्वयम कैसे आ सकते हैं? उन्हें यहाँ आने के लिए तो लंका में प्रवेश करना पड़ेगा मैं तो प्रसंता के अतिरेक में भूली गई थी कि चौदा वर्ष का वनवास पूर्ण किया बिना वो यहाँ लंका में प्रवेश नहीं कर सकते हैं स्वामी ने कोई संदेश तो भेजा होगा ना मेरे लिए हाँ माता प्रभू ने आपके लिए संदेश भेजा है कि के? बताओ पुत्र बताओ मेरी विगरता मत पढ़ाओ स्वामी ने जो भी कहा है शीक्र मुझे बताओ प्रभू ने कहा है कि उन्होंने रावण का वद्ध कर दिया अब विभीशर जी लंका के राजा हैं अतह अब आप पूर्टया स्वतंत्र हैं माता माता अब आपको ये निर्णे लेना है कि आप अब क्या करना चाहती है मेरा निर्णे? मैं तो यहां रहकर भी उनसे कभी दूर नहीं थी मात्रत देह प्रिथप थी परन्तु रदय में तो प्रभू श्रीराम ही बसे हुए थै रदय से तो कभी प्रिथक नहीं हुए हम दोल ये सत्या तो मेरे स्वामी भी जानते है फिर भी उन्होंने ऐसा संदेश क्यों बेजा? क्यों मेरे निर्णाई के बारे में पूछा? क्या थे तुम्हें पूछा? माता, यही तो मैं भी प्रभू से पूछना चाहता था किन्तु संकोच वश मैं उनसे पूछना सका माता अब आप ही बताईए उन्होंने ऐसा संदेश क्यों भेजा? वो इसलिए पुत्र क्योंकि मेरे प्रभू श्री राम मात्र मेरे पती परमेश्वर ही नहीं है वो तो आयोध्या के भावी राजा भी है राजा को प्रत्य कारिय अपने मरियादा में रहकर ही करना होता है पुत्र, मैं उनकी अर्धांगिनी हूँ उनकी मरियादा में भी उतनी ही सहबागी हो इसलिए मैं स्वयम अपनी इच्छा से उनके पास लोट जाओ इसी में राजा श्री राम की मरियादा एवन प्रतिष्णा है सत्यवचन माता माता, तो मैं जाकर प्रभू को क्या उतर दूँ? उनसे कहना पुत्र, कि उनकी सीता की प्रसंता इसी में है कि वो शिगराती शिगर उनके पास लोटा है अपने स्वामी से मिलने के लिए मैं अत्यांद व्याकुल हूँ उचित है माता, मैं शीक रही जाकर आपके लिए नवीन वस्त्र आभूशन एवन पाल के आदे के विवस्ता करता हूं माता नहीं पुत्रा, नवीन कुछ नहीं मैं उसी रूप में मेरे स्वामी के समक्ष जाना चाती हूं जिस रूप में उन्होंने मुझे पंचवटी की कुटिया में छोड़ा था उसी आभूशन पहनना चाती हूं जो मैंने गिराय थे और तुम्हें मिले थे माता, वो आभूशन तो प्रभू ने अपने प्राणों से भी अधिक संभाल कर रखे हुए हैं देखा अनुमान ऐसा है उनका प्रेम कि मेरे आभूशन को भी रदय से लगाए रहते हैं मेरे लिए समूत्र लांकर लंका आएं और पती धर्म ऐसा कि मुझ पर कूद्रिष्टी डालने वाले राक्षस राज रावन का वत कियां और राज मरियाता भी देखूं मेरा निर्णाय जानने के लिए तुम्हें संदेश देकर बेजां हाँ माता अद्वीतियां है तुम्हारे प्रभू मेरे श्री राम हाँ माता मैं भी बहुत सोभाग्य शाली हूँ जो उन्होंने आपको संदेश देने के लिए मुझे चुना हाँ पुत्र माता मैं श्रीक रही आपका संदेश उन तक पहुचा दूँगा प्रभू हाँ प्रभू माता ने कहा है कि उनकी अर्थां गिनी सीता जिसने एक एक शण उनके प्रतीक्षा करते हुए व्यतीत की वो आज अपने स्वामी के दर्शनों के लिए आतूर है उनसे मिलने के लिए व्याकूल है यही है मेरा नेन है हनुमान यहाँ भूशन लेकर जाओ और देदो सीता को झाथ आ, झाल आ, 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 कर दो कर दो कर दो शिग्रता करोवानर विरो माता किसे विक्षान आती होगी कर दो कर दो कर दो कर दो प्रणाम मता प्रभु इस अपार हर्ष के समय जब माता से आपकी भेट होने वाली है आपके श्री मुख पर दुविधा के चिन्ने लक्षित हो रहे हैं प्रभु माता अवशी देवी के सदरश दिखाई देती होगी जब प्रभु स्वयम विश्व सरूप हैं तो माता तो साक्षा देवी लक्षमी ही होगी ना सत्य है तीनों लोकों में माता जैसी दिव्य कोई अन्य हो ही नहीं सकती माता अन्य होगी माता अन्य होगी प्रभु वाओ। मादा देवी के सदरिश नहीं सुहिम साक्षा देवी है पवित्रता एवं वादसल्य की साक्षा प्रतिमूर्थी है माता जनकनंदरी माता सीता की जनकनंदरी माता सीता की जनकनंदरी माता सीता की हुआ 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 यह क्या सबकी दृष्टी इस ओर है किन्तु स्वामी स्वामी तो इस ओर देख ही नहीं रहे है अब ऐसी कौन सी तुविधा में है मेरे श्री राम जो दृष्टी उठाकर इस ओर देख भी नहीं रहे है यह मर्यादा के बंदन भी कितना विवश कर देते हैं मेरी सीते भी सोच रही होगी कि उनके समक्ष उनकी प्राण वल्लभा इतने दिनों के बच्चात आई भी किन्तु वो उसे देख तक नहीं रहे है अब भी दुविधा में हैं प्रभू यह मिलन मिलन जैसा प्रतीत ही नहीं हो रहा है वो क्या है जो प्रभू और माता के मिलन में अब भी बाधा बना हुआ है प्रणाम प्रभू आपका सेवक विभीशन लंका नरेश आपकी भार्या माता सीता को पूर्ण सम्मान सहित रहे हुआ आपको समर्पित करने हैं तु लेकर आया हूँ क्या है प्रेश्ठी प्राब के प्रण अलियों जो जो ए विलो घ्लो। लाम मादा प्राम मादा प्राम मादा अब तु देखिए अपनी सीता को मेरे श्री राम चल्णा प्राम मादा प्रभू, माता आपके समक्ष है आपके एक दृष्टी के लिए व्याकुल है माता किन्तु प्रभू आपके दृष्टी उनकी और उठक्यू नहीं रही जब यह देखकर आपके इस तुछ सेवक का हिर्दय भठा जा रहा है प्रभू फिर माता के हिर्दय पर तो नजाने क्या बीद रही होगी प्रभू आप मुझे बताए कौन से दृष्टा है बताएए ना प्रभू पड़े प्रभू गाप राम सिया राम सिया राम जै घनुमान अवश्य ही स्वामी के अंतश में कोई बहुत बड़ा अंतर्द्वन चल रहा है आप ऐसा क्यों कर रहे हैं भाईया जिन भावी मा के सम्मान की रक्षा के लिए हमने इतना सब कुछ किया आज जब वो आपके समक्ष हैं तो आपके नेत्र उनकी और क्यों नहीं उठ रहे हैं प्रभू आपके इस उपेक्षा का क्या कारण है कोई शंका है तो बताईए प्रभू हम सब आपकी हर एक शंका का समाधान करने को तत पर रहे हैं हाँ प्रभू आप कुछ तो बताईए अनुमान पुत्र मैंने तुमसे कहा था ना कि मेरे स्वामी मरियादा पुरुशोत्तम श्री राम अयोध्या के भावी नरेश है अधा उनकी राज मरियादा ही उनकी दूविधा बनी हुई है मेरे स्वामी ने अपने पुरुशाट से राक्षा स्राज रावन का वत करके उझे यहां से मुक्त कराके स्वयम को आदर्श पतिस्द किया मेरे हरन के कारण संसार में इनका जो अपमान हुआ था मेरी रक्षा ना कर पाने का जो कलंक मेरे स्वामी पर लग सकता था राक्षा स्राज रावन का वत करके स्वामी ने उसे मिटा दिया किन्तों अब अब एक राजा की मरियादा ही उन्हें मेरी और देखने से पुझे अपनाने से रोक रही है मैं इतने समय राक्षा स्राज रावन के बंधन में रही हूं कि दु मेरे स्वामी श्री राम भी ये जानते हैं इतने समय उनसे दूर रहकर भी मैं पूर्ण पवित्रा हूं आगंगा की भांदी निर्वल हूं मैं किन्तु आयोध्यानरेश श्री राम ये कभी नहीं चाहेंगे कि बविश्य में कभी भी कोई उनकी पत्ती के चरित्न पर संदेह करे यही दूविदा है मेरे श्री राम के मन में हलाव रभू यह सत्ते हैसी थे सत्ते है यह आप मर्यादा एवं करतव्य में बंदे होए राम की दूविदा समझ नहीं है अरंतु दूर्भा के यह है कि संसार साक्षयों को ही सत्ते मानता है तभी मर्यादा स्तापित होती है कि दूस्वानी मैं अपनी पती प्रद्धार्म के शापत लेकर कहती हूँ कि मैं पूलताया पवित रहूंताया पवित प्रभू प्रभू माता ने पवित्रता की शपत ली है प्रभू आप भी इस सत्य से अवगत हैं कि माता पूलताया पवित्र हैं प्रभू अब तो आप यह दुविधा त्यागी प्रभू जिनके विच्छों में आप हर खण विरहकूल रहे जिनको ढूनने के लिए कोसों दूर आप नगनपैर वनवन भटके जिनके लिए आपने हम सहस्त्र वानरों को एकत्रित किया समुद्र पर सेतू बांधा माता का हरन करने वाले रामन का एकाकी ही बद करके उसे घोर पाप का दंड दिया प्रभू आज वही आपकी प्रिया आपके समक्ष हैं फिर क्यों इनकी ऐसी उपेक्षा प्रभू प्रभू आपकी वो कोमल भावना हैं कठोर कैसे हो गए प्रभू एक राजा की मर्यादा भावनाओं पर नहीं निश्पक्षता इभम साक्षों की स्पष्चता पर डिकी होई होती है अनुमान सीता पत्नी है मेरी आतुर हो मैं अपनी पत्नी को अपनाने के लिए इनके हर कश्ट मिटाकर हर सुक से इनका आचल भरने के लिए किन्थू एक भावी राजा बंधा हुआ है अपने सिध्धानतों से अपनी मर्यादा से बंधा हुआ है एक राजा की मर्यादा आज मेरी पवित्रता का प्रमान चाहती है अज़ प्रमान दूगी अपनी पवित्रता का कैसे देंगी माता प्रमान कौन सिध्ध करेगा माता की पवित्रता शास्त्रों में कहा गया है कि अगनी से अधिक पवित्र कुछ नहीं होता अगनी हर मलीनता को भस्म कर देती है मैं भी अगनी में प्रवेश करके अपनी पवित्रता का प्रमान दूगी यदि मेरे चरित्र पर कोई दोश होगा तो मैं भस्म हो जाए और यदि मेरे चरित्र निर्मरों तो मैं जीवत है अगनी से बाहर निकलाओंगी भावी मा को ऐसा करने से मना कर दीजिए प्रभू अगने से कौन जीवत निकल पाया है प्रभू प्रभू अनर्थ हो जाएगा रोक लिजिए माता को मैं तो सोयम नहीं चाथा कि मेरी सीता को किसी भी प्रभार का कोई कस्ठ हो किन्तो मैं एक भावी राजा की मर्यादाओं से भी पधा हुआ स्वामी आपका ये मौन मेरे नुञने के लिए आपकी सहमत इधर शान दो लक्षमान भाई मेरे इस अगनी परीक्षा के चिता सच्चिब करो भाईया रोके भावी मा को लक्षमान अपनी भावी मा की आप्या का पालक करो लक्षमान भाईया और इलम वत कीजिए भाईया और भावी मा की परतेक आदेश का अक्षर शह पालन करने वाले इस आनुच के लिए उनकी इस आज्या को मानना किसी काष्ट परीक्षा से कब नहीं है मुझे क्षमाकर पप्री है आज मर्यादा मुझसे मेरे प्रेम की परिक्षा ले रही है जानती हो मैं स्वामी मेरी अगनी परिक्षा मुझसे कही अधिक आपकी परिक्षा ले रही है मैंने तो अभी अगनी में प्रवेश भी नहीं किया पर अथ तो आपके अंदर की अगनी आपको पहले से ही तपा रही है रावण के साथ बाहरी युद्ध के समाप्ति के बाद सबके हृदय के भीदर उमरती हुई भावनाओं का यह कैसा युद्ध प्रारंब हो गया है प्रभू जिसमें विजह प्राप्त करने के लिए सभी को अत्यंत कठिन परिक्षा देनी होगी कितने निश्टर हो गए हैं भाया और भावी मा और उनके समक्ष कितना विवश हो गया हूं मैं यह कैसी लिला है मर्यादा पुर्शतम को ऐसी अपार पीड़ा भुगतने के लिए बात है क्यों होना पड़ रहा है सीता अगनी परी छालाए अनल अनुज लच्छ मन दहताए विवश खड़े देखे हनुमाना मर्यादा रघु नात की जाना राम सिया राम सिया राम जै हनुमान देव तभी जड़वत हो देखी कैसी घड़ी जे विधिने लेखी इत चले पावक बैदे हिमाई उत्मन अगन जले रगु राम सिया राम सिया राम जै हनुमान राम सिया राम पेखे राम सिया राम राम जैले राम बाम लोग लुआ था टूर अगुड़ा, जुआ लगाया हुआ। झाल प्रॉआ है जिस प्रकार तन, मन, धन से, मैंने अपने स्वामी को अपने रिदय में रगा पल भर के लिए अपने मन, उनसे भटकने से भटकने से उसी प्रकार है इस्थिर अभी मैं सीता, मैं सीता, अपना पते ब्रद धर्म पालन करते हैं, अपनी देह, आज मैं आपने समाहित करते हैं धर्म और मर्यादा का मान रखने के लिए सत्य को परिक्षा देनी पड़ती है थे पर अपडेट्स, लिए ट्रम परिक्ष्ण। ए प्रिक्षी सब्सक्राइब मुझा जाल दॉश्याए ओप या सब्सक्राइब आप करते हैं झाल झाल